प्रणाम मित्रों, आज हम कक्षा नौ में विषय हिंदी पद्य दस, भारत गौरव, जिनके कवि है मैथिली शरण गुप्त। आज के इस प्रथम वीडियो में हम कविता के कवि परिचय एवं कविता का सारांश देखेंगे। सबसे पहले देखते हैं कविता का सारांश। मित्रों, भारत के राष्ट्रकवि श्री मैथिली शरण गुप्त द्वारा रचित यह कविता भारत गौरव, जिनमें कवि ने भारत के प्राचीन गौरव की बात की है। भारत का इतिहास सदियों पुराना रहा है। भारत संसार के प्राचीन देशों में से एक है। यहाँ के प्राचीन निवासी आर्य थे। हमारे देश का भूतकाल गौरवमय रहा है। हमारे ऋषि मुनियों द्वारा दी गई संस्कृति एवं आर्यों ने ही संसार को विद्या और कला कौशल की जो शिक्षा प्रदान की, वह हमारे लिए गौरवमयी है। आइए अब इस कविता के कवि के बारे में देखते हैं। मैथिली शरण गुप्त का जन्म झांसी जिले के चीरगांव में हुआ था। बाल्यावस्था से ही कविता में इनकी रुचि थी। इनकी प्रारंभिक रचनाएं हिंदी की पत्रिका सरस्वती में प्रकाशित हुई। महावीर प्रसाद द्विवेदी के प्रोत्साहन ने इनके कवि व्यक्तित्व का परिष्कार कर दिया। राम भक्ति में सराबोर पारिवारिक संस्कारों ने इन्हें राम काव्य लिखने के लिए प्रोत्साहित किया और तत्कालीन राष्ट्रीय परिस्थितियों से प्रभावित होकर इनकी कविताओं में राष्ट्रीय चेतना और स्वदेश गौरव की गूंज सुनाई देने लगी। इसी कारण ये राष्ट्रकवि के संबोधन से प्रसिद्ध हुए। भारत भारती, साकेत, पंचवटी, यशोधरा, विष्णुप्रिया आदि इनकी प्रमुख रचनाएं हैं। हिंदी साहित्य एवं शिक्षा के क्षेत्र में अनुपम योगदान के कारण इन्हें उन्नीस सौ चौपन में पद्म भूषण की उपाधि से अलंकृत किया गया तथा राज्यसभा का सदस्य भी मनोनीत किया गया। प्रस्तुत काव्य भारत भारती से लिया गया है, जिसमें तीन खंड में देश का अतीत, वर्तमान और भविष्य चित्रित है। गुप्त जी ने भारत के अतीत का गौरवशाली चित्र प्रस्तुत किया है और इन्हीं विशेषताओं के आधार पर उसे विश्व के सिरमौर पद पर प्रतिष्ठापित किया है। इस काव्य में कवि ने भारतीय सभ्यता और संस्कृति का गौरवगान किया है। इसके साथ साथ आर्यों के महान जीवन आदर्शों का भी चित्रण किया है। मित्रों, इस कविता में कवि मैथिली शरण गुप्त जी ने भारत के तीन खंड में, जिसमें कवि ने यहाँ पर देश के अतीत, वर्तमान और भविष्य का चित्रण इस कविता में किया है। गुप्त जी ने भारत के अतीत यानी भूतकाल का गौरवशाली चित्र हमारे सामने प्रस्तुत किया है। कविता का भावार्थ हम वीडियो के भाग दो में आगे पढ़ेंगे। प्रणाम, अस्तु।